C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। पृष्ठ संख्या 135, अध्याय 11, कैसे बनी ये वस्तुएँ। आपने अपने घर में पानी भरकर रखने वाले बर्तन देखे होंगे और उनका उपयोग भी किया होगा। आपने गुल्लक, बर्ड बाथ यानी पक्षियों के लिए पानी का बर्तन, कुल्हड़ और ऐसी बहुत सी वस्तुएँ अपने घर एवं आसपास के परिवेश में देखी होंगी। क्या इन तरह-तरह की वस्तुओं को देखकर आप आश्चर्यचकित हुए? ये वस्तुएँ किससे बनी हैं? इन वस्तुओं को किसने बनाया और कैसे? इस पृष्ठ पर निचले भाग में एक चित्र है जिसमें एक कुम्हार मिट्टी के बर्तन बना रहा है और उसके सामने बहुत सारे मिट्टी के बर्तन रखे हैं। पीछे घर और पेड़ भी हैं। पृष्ठ संख्या 136। कुम्हार का परिवार। समुद्र के किनारे एक छोटा सा नगर है। मिनी ने अपने अपुपन यानी दादाजी को मिट्टी से बर्तन बनाते हुए देखा है। वो मिट्टी में आवश्यकता अनुसार पानी डालकर उसे गीला करते हैं, जिससे बर्तन बनाने के लिए मिट्टी ना तो बहुत गीली हो और ना ही बहुत सूखी। फिर वो मिट्टी को अच्छी तरह से सानते हैं। इसके बाद वो मिट्टी को पत्थर के चाक पर रखते हैं और फिर चाक को घुमाते हुए मिट्टी को बर्तन का आकार देते हैं। पृष्ठ के मध्य भाग में एक चित्र है जिसमें कुम्हार चाक पर मिट्टी के बर्तन बना रहा है और सामने उसकी लड़की बैठी उसे देख रही है और साथ ही यहाँ एक स्त्री भट्टी में बर्तन पक्का करने के लिए रख रही है और पास में बहुत सारे मटके भी रखे हैं। चित्र में नदी, पहाड़, पेड़ पौधे और घर भी हैं। जब बर्तन सूख जाते हैं तब अम्मू यानी माँ उन बर्तनों को एक बड़ी सी भट्टी में रख देती हैं। भट्टी में बहुत ही तेज आग सुलगती रहती है। बर्तन बनने के बाद उन्हें धूप में सूखने के लिए रख दिया जाता है। इस भट्टी में बर्तन पककर पक्का हो जाता है। पृष्ठ के निचले भाग में एक भट्टी का चित्र है जिसके बाहर कुछ मटके रखे हैं। भट्टी में आग जल रही है। पृष्ठ संख्या 137। अब बर्तन उपयोग के लिए तैयार हैं। अपुपन, अम्मू तथा परिवार के कुछ और सदस्य बर्तनों को सुंदर बनाने के लिए उन पर कुछ सुंदर नमूने बनाते हैं। चर्चा कीजिए, मिट्टी के बर्तनों का उपयोग किस लिए किया जाता है? कुम्हार और कौन-कौन सी वस्तुएँ बनाते हैं? बर्तनों को भट्टी में क्यों पकाया जाता है?
गतिविधि एक, अपने माता-पिता या परिवार के किसी बड़े सदस्य के साथ किसी कुम्हार के यहाँ जाइए। वहाँ जाकर देखिए कि कुम्हार किस तरह से चाक पर कार्य करते हैं। क्या आपको इस बात पर आश्चर्य होता है कि मिट्टी किस तरह चाक पर घूमते हुए तरह-तरह के सुंदर आकार ले लेती है? कुम्हार की बनाई कौन सी वस्तुओं को आप घर में इस्तेमाल करते हैं? यहाँ दिए गए स्थान में कुम्हार के यहाँ देखी कुछ वस्तुओं के चित्र बनाइए। अब आप दिए गए रिक्त स्थान में उन वस्तुओं के चित्र स्वयं बनाएँ। पृष्ठ संख्या 138। मिनी अभी बहुत छोटी है। वो कुम्हार के चाक को नहीं चला सकती, किंतु वो बर्तनों पर नमूने बनाने और उन पर रंग करने में अपने दादाजी की सहायता करती है। मिट्टी से बनी उसकी सबसे प्रिय वस्तु है गुल्लक। उसे इस पर सुंदर नमूने बनाना बहुत पसंद है। वो अपने पैसे बचाकर इसमें रखती है। आप अपने दादा दादी या नाना नानी की किस तरह सहायता करते हैं? गतिविधि दो, बर्तन बनाने के लिए मिट्टी तैयार करना। इस गतिविधि को बड़ों की निगरानी में ही करें। किसी जगह से चिकनी मिट्टी इकट्ठी कीजिए। इसमें कंकर, पत्थर, रेत, सूखी पत्तियाँ या पौधों के कोई और भाग हो सकते हैं। छलनी की सहायता से उन्हें अलग कीजिए। किसी खुले बर्तन जैसे परात आदि में पानी डालकर उसमें मिट्टी भिगोइए। आप कुछ दिन के बाद देखेंगे कि अतिरिक्त पानी ऊपर आ जाएगा। इस अतिरिक्त पानी को फेंक दीजिए। अब आप मिट्टी को सानिए जिससे उसे एक बड़े से गोले का आकार दे सकें। इस मिट्टी से अपनी पसंद की कोई दो वस्तुएँ बनाइए। इन वस्तुओं को धूप में सूखने के लिए रखिए। पृष्ठ के निचले भाग में एक बच्चा है और पास ही मिट्टी से बना एक हाथी का खिलौना है। बच्चा उसे देखकर बहुत प्रसन्न हो रहा है। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस। गतिविधि तीन। यहाँ दी गई आकृतियों को एक से पाँच तक यानी मिट्टी से बर्तन बनाने के सही क्रम में व्यवस्थित करिए। यहाँ पर मिट्टी से बर्तन बनाने की प्रक्रिया के पाँच चित्र हैं। पहला चित्र है मिट्टी छानने का, दूसरा चित्र है पैर से मिट्टी को गूंथने का, तीसरा चित्र मिट्टी को हाथ में लेकर इकट्ठा करने का है, चौथा चित्र चाक पर मिट्टी से बर्तन बनाने का है और पांचवा चित्र भट्टी में बर्तन को पकाने का है। अब आप इन पाँचों चित्रों को मिट्टी से बर्तन बनाने की सही क्रम में लगाएँ।
प्रकृति में नमूने यानी पैटर्न। प्रकृति में चारों ओर तरह-तरह के नमूने देखने को मिलते हैं। वो चाहे तेंदुए के शरीर पर बने धब्बे हों या फिर गिलहरी के शरीर पर धारियाँ। बहुत से कलाकार अपने बर्तनों पर तरह-तरह के नमूने बनाने के लिए प्रकृति के इन्हीं नमूनों से सीखते हैं। प्रकृति से तरह-तरह की आकृतियों और रंगों को देखकर नमूने बनाए जाते हैं। आपने अपने आसपास पेड़-पौधों और पशु पक्षियों पर तरह-तरह के नमूने देखे होंगे। उदाहरण के लिए, यदि आप किसी भी पेड़ जैसे कि नीम की पत्तियों को देखें तो आपको उन पर एक तरह का विशेष नमूना दिखाई देगा। इसी तरह से पशु पक्षियों जैसे कि मोर, बिल्ली, चीता, तितली, मछली आदि पर भी ऐसे ही विशेष नमूने देखे जा सकते हैं। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र हैं। ये चित्र हैं गिलहरी, तेंदुआ, पत्तियाँ और ज़ेबरा। पृष्ठ संख्या 140। गतिविधि चार। पेड़ पौधों व जानवरों के शरीर पर आकृतियों और रेखाओं के बार-बार दोहराव से बने कुछ नमूने यहाँ दिए गए हैं। अपने आसपास पेड़ पौधों पर बने नमूनों को खोजिए। यहाँ दिए गए स्थान पर किसी पत्ती का नमूना बनाइए। यहाँ पर पत्तियों का चित्र है और उसके सामने एक रिक्त स्थान है। अब आप यहाँ पर किसी पत्ती का नमूना स्वयं बनाएँ। अपने आसपास पशु पक्षियों के शरीर पर बने नमूने खोजिए। यहाँ दिए गए स्थान पर किसी ऐसे पशु या पक्षी का चित्र बनाइए जिस पर कोई नमूना दिखता हो। यहाँ पर एक मोर का चित्र है, उसके सामने एक रिक्त स्थान है। अब आप यहाँ पर अपने मन से किसी पशु या पक्षी का चित्र बनाइए जिस पर कोई नमूना हो। अपने आस-पास की वस्तुओं पर नमूने खोजिए। यहाँ दिए गए स्थान में नमूने बनाइए। यहाँ पर दो बर्तनों के चित्र हैं जिन पर अलग-अलग तरह के दो नमूने बने हुए हैं और उनके सामने रिक्त स्थान है। अब आपको अपने मन से बर्तनों पर स्वयं नमूने बनाने हैं। पृष्ठ संख्या 141। इन वस्तुओं पर अपनी पसंद के नमूने बनाइए। यहाँ पर कप, मटका और मटकी के चित्र हैं। मिट्टी के बर्तनों पर नमूने। हमारे देश के विभिन्न स्थानों पर मिट्टी से अनेक प्रकार के सुंदर बर्तन बनाए जाते हैं। यहाँ पर कुछ सुंदर सुंदर बर्तनों के चित्र दिए गए हैं। उन बर्तनों पर सही का निशान लगाइए जिनमें नमूने बने हैं।
यहाँ पर सात बर्तनों के चित्र हैं और उनके नीचे रिक्त स्थान बना है। अब आपको उन बर्तनों के नीचे सही का निशान लगाना है जिन पर नमूने बने हैं। पृष्ठ संख्या 142। अब तक आप मिट्टी से बने बर्तनों के बारे में बहुत कुछ जान चुके हैं। अब हम ईंटों के बारे में बात करते हैं। ईंटें ही ईंटें। यहाँ पर एक चित्र है जिसमें दो व्यक्ति ईंटें बना रहे हैं और उनके आसपास बहुत सारी ईंटें हैं और मिट्टी, बाल्टी इत्यादि वस्तुएँ भी रखी हैं। आपने ईंट कहां-कहां देखी है? क्या आपने कभी देखा है कि ईंट कैसे बनती है? जिस तरह से अपुपन मिट्टी से बर्तन तैयार करते हैं, उसी तरह मिट्टी से ईंट भी बनती है। आपने इडली, केक, ढोकला या फिर कुल्फी बनाने के सांचे देखे होंगे। ठीक इसी तरह से ईंटें भी सांचों में तैयार की जाती हैं। ईंटों को मजबूत व कठोर बनाने के लिए उन्हें भी भट्टी में पकाया जाता है। ईंटों को घर, विद्यालय, अस्पताल, दीवारें, भवन आदि बनाने में काम में लिया जाता है। इस पृष्ठ के निचले भाग में चार सांचों के चित्र हैं। एक सांचा इडली बनाने का है, दूसरा कुल्फी बनाने का, तीसरा केक बनाने का और चौथा ईंट बनाने का सांचा है। पृष्ठ संख्या 143। रोहन और उसके पिता जयपुर में रहते हैं। रोहन को किसी भी मकान को बनते हुए देखना बहुत पसंद है। उसे इस बात पर बहुत ही आश्चर्य होता है कि उसके पिता व उनके साथी किस तरह से इतनी ऊंची और सुंदर-सुंदर इमारतें बनाते हैं। रोहन को खाली समय में ईंटों की दीवार को बनते हुए देखना बहुत पसंद है। यहाँ पर पृष्ठ के मध्य भाग में चार चित्र हैं। पहले चित्र में दो व्यक्ति जमीन की पैमाइश कर रहे हैं। दूसरे चित्र में एक व्यक्ति ईंट पर ईंट रखकर दीवार बना रहा है। तीसरा चित्र चार दीवारी का है। चौथा चित्र एक घर का है। रोहन ने कई दिनों तक ये देखा कि किस तरह ईंट पर ईंट रखते हुए पूरी दीवार बन जाती है। कुछ महीनों के बाद रोहन जब उस जगह से फिर गुजरा तो उसने देखा कि दीवारों से दीवारें जुड़कर एक बड़ी इमारत बन गई है। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र है जिसमें बहुत सारे श्रमिक मिलकर एक इमारत का निर्माण कर रहे हैं। सभी अपने-अपने कार्यों में व्यस्त हैं। पृष्ठ संख्या 144।
चर्चा कीजिए, क्या सभी घर ईंटों से ही बनते हैं? क्या आपको लगता है कि ईंटों के अलावा और किस वस्तु से घर बनते हैं? यहाँ पर एक घर का चित्र है। हमारे देश के कुछ गर्म स्थानों में मिट्टी से बने घर भी होते हैं। ये घर पारंपरिक तरीकों से बने होते हैं और भीतर से ठंडे रहते हैं। इन्हें बनाने में मिट्टी के अतिरिक्त घास और लकड़ी जैसी प्राकृतिक सामग्रियों का उपयोग होता है। दीवारों और फर्श को चिकना बनाने के लिए बहुत से लोग सीमेंट के स्थान पर गोबर का लेप करते हैं। इसमें घर में ठंडक रहती है और इसमें कीट आदि भी नहीं पनपते हैं। लिखिए। एक, आपके विचार में मिट्टी से बने घर पर्यावरण के लिए बेहतर क्यों होते हैं? रिक्त स्थान। दो, अपने आस पड़ोस के घरों को देखिए, ये किस प्रकार की सामग्री से बने हैं? रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या 145। गतिविधि पाँच, यहाँ दिए गए घरों के चित्रों को देखिए। प्रत्येक प्रकार के घर का नाम सोचिए और तालिका में भरिए। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में लिखा है घर का चित्र, दूसरे में लिखा है इस तरह के घर को क्या कहते हैं और तीसरे में लिखा है ये घर किन वस्तुओं से बना है। आइए अब तालिका को समझें। घर का चित्र के नीचे चार प्रकार के घरों के चित्र हैं और उनके सामने का स्थान रिक्त है। अब आपको यह बताना है कि इस तरह के घरों को क्या कहते हैं और ये घर किन वस्तुओं से बने हैं। पृष्ठ संख्या 146। गतिविधि छह, दीवार बनाइए। माचिस के डिब्बियों, गत्ते के डिब्बों, गुंथी हुई मिट्टी या आटे से कुछ ईंटें बनाइए। यहाँ दिए गए चित्रों के अनुसार इन्हें जमाइए। यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की दो दीवारों के चित्र हैं। कौन सी दीवार अधिक मजबूत है? धकेले जाने पर कौन सी दीवार आसानी से गिर सकती है? सबसे पहले सुरक्षा। रोहन के पिता अपने कार्यस्थल पर काम करते समय सुरक्षा संबंधी सभी महत्वपूर्ण नियमों का पालन करते हैं। उदाहरण के लिए वो हमेशा हेलमेट पहनते हैं। वो सुरक्षा जैकेट और उपयुक्त जूते भी पहनते हैं। इसी पृष्ठ के निचले भाग में सात अन्य चित्र हैं। ये सुरक्षा संबंधित कुछ उपकरणों के चित्र हैं, जैसे ग्लव्स, हेलमेट, मास्क, चश्मा, जैकेट और जूते। इनके बीच में इन सुरक्षा उपकरणों से लैस एक व्यक्ति का चित्र भी है। चर्चा कीजिए, क्या आपके घर में सुरक्षा संबंधी नियम बनाए गए हैं? क्या आपके विद्यालय में सुरक्षा संबंधी नियम बनाए गए हैं?
पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतालीस। आइए मंथन करें। क, लिखिए। एक, बर्तन बनाने की क्या प्रक्रिया है? दो, कलाकार अपनी कला के लिए कहां-कहां से प्रेरणा लेते हैं? तीन, भट्टी क्या होती है? चार, घर किन-किन चीजों से बनते हैं? पांच, आप YouTube पर कुछ ऐसे वीडियो भी खोज सकते हैं जिनमें वस्तुओं को बनाने की प्रक्रिया बताई गई हो। प्रत्येक चरण को विस्तार से लिखिए। ख, किन्हीं तीन प्रकार के घरों के चित्र बनाइए और उनमें रंग भरिए। यहाँ पर एक रिक्त स्थान है। इस रिक्त स्थान में आप तीन प्रकार के विभिन्न घरों के चित्र बनाएँ और उनमें रंग भरें। ग, चर्चा कीजिए। एक, घर भिन्न भिन्न प्रकार के क्यों होते हैं? दो, लोग निर्माण स्थलों पर हेलमेट क्यों पहनते हैं? तीन, यदि प्रकृति में किसी भी तरह के नमूने न होते तो क्या होता? घ, साक्षात्कार। एक, अपने आस-पास में किसी ऐसे व्यक्ति से बात कीजिए जो शिल्प या खिलौने बनाते हों। इस जानकारी को कक्षा में साझा कीजिए। दो, पता लगाइए कि प्रतिदिन प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तुएँ जैसे कि पेंसिल, रबड़, कॉपी जैसी वस्तुएँ कैसे बनती हैं। अपने बड़ों से पूछिए। पृष्ठ संख्या 148। क्या आप जानते हैं? क्या आपने अपने शहर, कस्बे या गाँव में कोई मूर्ति देखी है? यहाँ पर एक मूर्तिकार का चित्र है जो मिट्टी की एक विशाल प्रतिमा बना रहा है। क्या आप जानते हैं कि कुछ मूर्तियाँ भी उसी चिकनी मिट्टी से बनाई जाती हैं जिनसे बर्तन या ईंट बनाई जाती है? इस पृष्ठ के निचले भाग में अलग-अलग बर्तनों का चित्र है जिन पर अलग-अलग नमूने बने हैं। अभी आप सुन रहे थे कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा, ध्वनियांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग
सौम्या मलिक।
निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.